बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे, बोलो श्री सदगुरु महाराज। प्राणधार आत्मसंबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने सुना कि किस तरह से सुंदर साथ ने आठ महीने की अवधि तक मंदसौर में भिक्षा मांग करके गुजारा किया है। जागनी के लिए निकलने पर रास्ते में कैसी कैसी कठिनाइयाँ आती है, उनको किस तरह से पार किया जाता है, उसका उदाहरण हमने कल सुना। और इसके साथ ही श्री जी के आदेश से राजा भाव सिंह की जागनी के लिए श्री जी औरंगाबाद गए हैं मुकुंद दास जी। और चूंकि श्री जी का आदेश प्राप्त है, बिना जागनी के लौट नहीं सकते, इसलिए रामदास जी की मार खाने के बावजूद भी उन्होंने लक्ष्य दृष्टि पर बनाए रखा, उपाय निकाला और श्री जी का संदेश भाव सिंह तक दे दिया। साथ ही साथ राजा भाव सिंह के दरबार में जो पंडित थे, उन पंडितों से थोड़ी बहुत बातचीत हुई, वहाँ तक का प्रसंग हमने सुना था। और अंतिम में यही सुना कि मुकुंद दास जी ने ये शर्त रखी है सभी पंडितों के सामने कि कुछ प्रश्न मैं पूछूंगा, कुछ आप पूछेंगे, हम में से जिनको जवाब नहीं आएगा अथवा जो हार जाएगा उसे जूते की माला पहना करके पूरे शहर में घुमाया जाएगा। देखिए, वैसे तो एक दृष्टि से ऐसा भी लग सकता है कि ये ज्ञान का अहंकार है, पर कभी-कभी क्या होता है, एक कहावत कही जाती है कि जो सांप होता है ना, जो जहरीला होता है वो तो होता ही है, उससे तो सब लोग डरते हैं, पर जो सांप जहरीला भी ना हो और फुफकारना भी छोड़ दे तो सबसे ज़्यादा ऐसे सांपों को मरना पड़ता है। इसीलिए जहाँ शांति की आवश्यकता हो वहाँ शांति का प्रयोग करना चाहिए, पर जहाँ ज्ञान दिखाने की आवश्यकता हो वहां दिखाना भी चाहिए। यहाँ मुकुंद दास जी के साथ जितने भी पंडित आए हैं वे सभी तो यही चाहते हैं कि किसी तरह से भाव सिंह को बरगलाया जाए, भटकाया जाए, उकसाया जाए। पर मुकुंद दास जी के मन में ये है कि मैं कुछ भी करूं पर श्री जी का संदेश इन तक दे दूं। ज्ञान को समाज में जाहिर करने के दो विशेष तरीके हैं। एक है जिसको खंडनी कहा जाता है, खंडन, और दूसरा है मंडन। खंडन का तात्पर्य क्या होता है कि जो भी गलत सिद्धांत है उसको प्रमाणिक रूप से तर्क, तथ्य, प्रमाण, दृष्टांत आदि के आधार पर यह साबित कर देना कि यह गलत है। जो गलत है उसको गलत साबित कर देना यह खंडन है। और मंडन किसे कहते हैं? अपने सत्य सिद्धांत को रखना, जिसमें किसी प्रकार की खंडनी नहीं आती है। पर ज्ञान के प्रचार के लिए दोनों की आवश्यकता पड़ती है। कई बार हम सोचते हैं कि हमें खंडनी नहीं करनी चाहिए, किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए। बात ठीक है, दिल किसी का नहीं दुखाना चाहिए, पर कभी-कभी परिस्थिति ऐसी होती है कि शरीर के किसी अंग में ऐसे घाव हो जाएं जिसमें फोड़े की तरह जैसे मवाद भर जाए, यदि उसको फोड़ेंगे नहीं तो अंदर ही अंदर वो घाव बढ़ता ही जाएगा। तो वहाँ थोड़ा सा दर्द देते हुए उस मवाद को बाहर निकलना जरूरी है। जो अहंकार होता है वो अहंकार भी इसी तरह से होता है, फोड़े की तरह घाव होता है जो अंदर ही अंदर बढ़ता रहता है, अंदर ही अंदर पीड़ा भी हो रही होती है, पर जिसमें ये अहंकार है वो कभी नहीं चाहेगा कि बाहर का व्यक्ति इसको फोड़ दे, क्योंकि फोड़ते समय भी थोड़ा दर्द तो होता ही है। अब मुकुंद दास जी सोच रहे हैं कि यदि हम केवल अपना पक्ष रखते हैं तो ऐसे पंडित हमें गलत साबित करने की कोशिश करते रहेंगे, इसीलिए पहले तो इनको गलत साबित करना आवश्यक है। इस भाव को लेकर उन्होंने सीधे चुनौती दे दी कि शास्त्रार्थ किया जाएगा, जो हारेगा उसको इस तरह से जूते की माला पहना करके घुमाया जाएगा। अब पंडित जी ने सोचा, जितने भी पंडित थे, कि हार नहीं सकते, हम तो राजा के दरबारी पंडित हैं, ऐसे सामान्य पंडित भी नहीं, हम शाही पंडित हैं। उन्होंने 80 प्रश्न लिखे और मुकुंद दास जी ने लिखे 23 प्रश्न। अब गिनती से तो कोई फर्क नहीं पड़ता है।
उनके जो 80 प्रश्न थे, मुकुंद दास जी ने उसी दिन हाथों हाथ सभी प्रश्नों के जवाब दे दिए और पंडितों को मोहलत दे दी 15 दिन की, कि आपके पास 15 दिनों का समय है, यदि आप जवाब दे सकते हैं तो जवाब दे दीजिए। अब राजा भाव सिंह ने देखा कि मुकुंद दास जी ने तो इनके जवाब तुरंत दिए हैं और पंडितों के पास जवाब नहीं है, वो समय मांग रहे हैं। तो भाव सिंह ने कहा कि ठीक है, आपको 15 दिन का समय तो दिया जा रहा है, पर जब तक जवाब नहीं दे देते तब तक के लिए जो आपको प्रतिदिन भत्ता दिया जाता है तो वो बंद कर दी जाएगी। 10-20 रुपए पाते थे अपनी अपनी योग्यता के हिसाब से, अपने अपने पद के हिसाब से, लेकिन प्रतिदिन पाते थे। उस समय 10-20 रुपया मतलब, क्योंकि राजा के दरबारी पंडित हैं, हजारों रुपए के बराबर है। तो राजा ने कहा कि जब तक जवाब नहीं दे देते तब तक आपको पैसा नहीं मिलेगा। मुकुंद दास जी ने तो उसी दिन जवाब दे दिए थे। अब पंडित गए, रात को सभी लोगों ने विचार विमर्श किया कि इनमें से तो किसी प्रश्न का जवाब हमारे पास नहीं है, क्या किया जाए। सभी मिलकर के मुकुंद दास जी के पास चले गए और जा कर के कहते हैं मुकुंद दास जी को कि क्या आपके स्वामी जी ने यही कहा है कि आप जाओ और जा कर के पंडितों के पेट पर लात मारो। चूंकि इन पंडितों को श्री जी के स्वरूप की पहचान नहीं है, इसलिए वे स्वामी जी शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। हमारे समाज में भी मैंने बहुत सारे विद्वानों के मुख से सुना, श्री जी के लिए स्वामी शब्द का या प्राणनाथ जी के लिए स्वामी जी शब्द का प्रयोग करते हैं, जबकि स्वामी शब्द का अर्थ होता है एक सन्यासी। स्वामी शब्द सन्यासी के लिए प्रयोग होता है। श्री जी सन्यासी नहीं है, वे तो चारों आश्रमों से ऊपर हैं। कहते हैं ना, रेहू नाही रेहू नाही सिद्ध साध संतरी भगत, नाहू वैष्णव अपरस आचार, जात कुटुम कुल नीच ना ऊंच, नाहू वर्ण अठार। श्री जी सबसे परे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि उनको सन्यासी कहा जाना चाहिए। हम श्री जी कहें, प्राणनाथ जी कहें, धामधनी कहें, इन सभी संबोधनों का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि सन्यासी या स्वामी के रूप में तो दुनिया के लोग पहचान रहे ना। हम ब्रह्म सृष्टि का दावा करके श्री जी को एक सन्यासी के रूप में कैसे देख सकते हैं?
तो इसीलिए हम उन्हें सन्यासी ना कहें। हाँ, उन पंडितों ने कहा कि जो स्वामी जी यों ही कहा कि रोटी भानो पंडितन, तो हमारा क्या चारा, संतोष पकड़े मन। पंडित कह रहे हैं कि यदि आपके स्वामी जी ने ऐसा ही कहा हो कि पंडितों का रोजगार छीन लो, उनके पेट पर लात मार लो, तब तो हम खैर कुछ कह नहीं सकते, हमें अपने ही स्थिति में संतुष्ट रहना पड़ेगा। अन्यथा यदि ऐसी बात नहीं है तो कृपया हमें इस परिस्थिति से बाहर निकालिए। कहते हैं ना तो हमारा छुटकारा करो, हम हारे दस बार, हम दस बार कहने के लिए तैयार हैं कि हम हार गए, पर यदि हम राजा के सामने ऐसे ही स्वीकार कर लेते हैं कि हम हार गए, जो दस बीस रुपए मिलते थे वो एक रुपया भी नहीं मिलने वाला है, हमारे बाल बच्चे हैं, इसीलिए आप हमारे पेट पर लात मत मारो। मुकुंद दास जी ने कह दिया कि कोई बात नहीं, आप चिंता मत कीजिए, हम राजा से आपकी सिफारिश कर देंगे, राजा आपको दे देंगे, उपलब्ध करा देंगे। अब अगले दिन राजा भाव सिंह के पास गए और मुकुंद दास जी ने कह दिया कि महाराज, ये मेरे प्रश्नों का उत्तर देने में समर्थ नहीं है, क्योंकि मैंने जो प्रश्न पूछा है ये तो अखंड की लीला के संदर्भ में है और इन प्रश्नों का उत्तर तारतम्य ज्ञान के बिना कोई दे ही नहीं सकता है। बिना तारतम्य ज्ञान के कोई इन प्रश्नों का उत्तर नहीं दे सकता, इसमें इन पंडितों का कोई दोष नहीं है। इसलिए मैं आपसे निवेदन करता हूं कि इन्हें जो वेतन दिया जाता रहा है वो चालू कर दिया जाए। इससे क्या साबित होता है कि यदि पहले किसी के मन में शंका हुई होगी कि मुकुंद दास जी ने ज्ञान के अहंकार में उनको जूता पहन करके घुमाने की बात की थी, वास्तविकता ये नहीं है। केवल उन पंडितों को श्री जी के स्वरूप की पहचान करानी है और राजा भाव सिंह को ये तारतम्य ज्ञान की महिमा बतानी है, क्योंकि यदि उनमें अहंकार होता तो उन्हीं पंडितों को वापस वेतन देने की बात नहीं करते। इसीलिए अब जब मुकुंद दास जी ने निवेदन किया, राजा कहते हैं कि आपने कह दिया, आपकी बात हम पूरी तरह से मना भी नहीं करेंगे, लेकिन जितना धन इनको दिया जाता है वो तो इनके लिए बहुत ज्यादा है, इनमें योग्यता नहीं है और इसके बावजूद भी हम इनको दे रहे हैं, तो अब हम इसका आधा धन देंगे। और उस आधे धन में यदि इससे पहले वो घी में बने हुए व्यंजन खा रहे होंगे, तो अभी रूखा सूखा गुजारा इनका चल जाएगा, पर भूखे नहीं मरेंगे। हम इतनी व्यवस्था करेंगे कि ये भूखे ना मरे, पर इतना भी नहीं देंगे कि ये केवल खा पी करके ज्ञान से दूर होकर के, कर्तव्य निष्ठा से दूर होकर के रहें। और ऐसा कह करके जो उनको वेतन दिया जाता था उसका आधा करके देना शुरू किया। अब उसके बाद एक दिन, दो दिन, तीन दिन ऐसे व्यतीत हुए। मुकुंद दास जी के माध्यम से राजा भाव सिंह ने तारतम्य ज्ञान सुना। उन्होंने जो प्रश्न पूछे थे उन प्रश्नों का जवाब भी स्वयं ही दे दिया कि इन प्रश्नों का यह यह जवाब है। और इस तरह से मुकुंद दास जी के द्वारा प्रबोधित किए जाने पर दो तीन दिन के बाद उन्हें तारतम्य की कुछ कुछ बातें समझ में आने लगी। हमारा सिद्धांत निजानंद दर्शन का कुछ कुछ सिद्धांत समझ में आने लगा। और उन्होंने कहा कि मुकुंद दास जी आप यहाँ से जाइए और श्री जी साहब को यहाँ पर लेके आइए, औरंगाबाद में बुलाइए। आप यहाँ से जाना सवारी लेकर के, ताकि शीघ्रतापूर्वक श्री जी आ सकें। बूंदी नामक स्थान से एक हथीनी लेकर के जाना और हम आपकी सवारी के लिए एक घोड़ा दे रहे हैं। जितने सुंदर साथ हैं उनके आने के लिए भी, रास्ते के खर्च के लिए भी हम पैसा दे देते हैं। और बाईजी राज जी के साथ में जितनी भी महिलाएं हैं, जितने महिला सुंदर साथ हैं, उनके ठहरने के लिए बूंदी में हवेली खाली करने के लिए उन्होंने अपने अधिकारियों को आदेश दे दिया। अब देखिए, श्री जी इस समय मंदसौर के तरफ हैं जिस समय ये प्रसंग चल रहा है। कल हमने मंदसौर की भी तक तो सुने। मंदसौर से श्री जी पहुंचते हैं आगे उज्जैन, और मुकुंद दास जी हैं औरंगाबाद में। मंदसौर से औरंगाबाद की यदि दूरी की बात की जाए तो लगभग 500 किलोमीटर है। हम कई बार क्या होता है कि हमें दूरी का तो अंदाजा है नहीं, ज्योग्राफी इतनी हमारी अच्छी नहीं है, तो हम नाम पढ़ते जाते हैं कि श्री जी उदयपुर में गए, उदयपुर से फिर मंदसौर गए, और मंदसौर से इस तरह से उज्जैन, फिर उज्जैन से औरंगाबाद पहुंचे। पर ये सभी यात्रा, अधिकांश यात्रा ये पैदल हो रही है। मैं ये इसलिए बता रहा हूँ, ये जो संख्या की मैं बात कर रहा हूँ ना, दूरी की मैं बात कर रहा हूँ, ये केवल इतना बताने के लिए कि श्री जी ने कितनी लंबी यात्रा की है। हम तो कई बार क्या होता है, अभी इसी साल, मतलब पिछले साल, राज्य की कृपा से अक्टूबर से लेकर के मार्च तक सौ दिवसीय जागनी यात्रा निकली। उसमें राज्य की मेहर से हम अलग अलग गांव में गए, जिसमें हमारे पहुंचने से पहले सारी सुविधाएं होती थी, जितनी आवश्यक हैं वे सारी सुविधाएं। सुंदर साथ ने सेवा में कोई कमी नहीं रखी, न कभी पैदल चलना पड़ा, न कभी भिक्षा मांगनी पड़ी। गाड़ियों की व्यवस्था पहले से ही होती थी। कोई सुंदर साथ ऐसा नहीं हुआ जिसको पैदल चलने की आवश्यकता है। और ये काम कितने दिन किया गया? सौ दिन। सौ दिन करने के बावजूद भी हम और हमारे साथ जितने भी सुंदर साथ हैं, हम सबको लग रहा है कि हमने बहुत बड़ा तीर मार दिया। श्री जी ने ब्रह्मात्माओं की जागनी के लिए, यदि लगातार जागनी की बात करें तो सत्रह सौ बाईस से मैं कहूँगा, क्योंकि सत्रह सौ बाईस से मैं दिव्य बंदर और उस उसके बाद जागनी की यात्रा निरंतर चली है। तो सत्रह सौ बाईस से लेकर अभी ये जो प्रसंग चल रहा है सत्रह सौ सैंतीस अड़तीस के आसपास का है, लगभग पंद्रह सोलह साल हो चुके हैं। और <coughs> पन्ना जी तक पहुंचते पहुंचते अठारह साल हो जाते हैं। इन अठारह सालों में लगभग लगभग जहां तक मैंने समझा है अभी तक को सत्तर प्रतिशत यात्रा उन्होंने पैदल ही की है, या इससे भी ज्यादा हो सकता है। इसमें देखिए, मंदसौर से जो औरंगाबाद की दूरी है वो पाँच सौ किलोमीटर की है। और मंदसौर से क्योंकि श्री जी चल करके पहले तो उज्जैन पहुंचे थे, मंदसौर से उज्जैन की दूरी पड़ती है लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर और उज्जैन से औरंगाबाद चार सौ किलोमीटर। लेकिन क्योंकि हवेली की जो बात की है वो बूंदी में, बूंदी पड़ता है राजस्थान में, और राजस्थान में बूंदी नामक स्थान से औरंगाबाद की दूरी लगभग आठ सौ किलोमीटर की है। तो श्री जी ने जितनी बाईजीराज जी के साथ और अन्य महिला सुंदर साथ थे उन सबको वहां पर छोड़ा पहले, और उसके बाद यहाँ से यात्रा करते हुए पहुंचे हैं औरंगाबाद। तो लगभग लगभग वही समझ लीजिए कि पूरा यदि जोड़ा जाए, यदि मंदसौर से बूंदी पहुंचते हुए औरंगाबाद गए होंगे तो लगभग तेरह सौ किलोमीटर की यात्रा की होगी, जिसमें से आधी से थोड़ी अधिक यात्रा उन्होंने हथीनी पर की। कुछ सुंदर साथ घोड़े पर थे।
आज यदि हमें जागनी की मैं बात कर रहा हूं, जागनी के संदर्भ में यहां से दिल्ली जाने के लिए कहा जाए, चार घंटे की यात्रा है, ट्रेन में हम जा सकते हैं, एक ही दिन में हम जाके एक आध घंटे की, दो घंटे की चर्चा करके वापस आ सकते हैं, पर वो काम भी हमें कठिन लगता है, हम उसके लिए भी आनाकानी करते हैं। श्री जी इतनी लंबी यात्रा कर रहे हैं एक एक सुंदर साथ को जगाने के लिए। ये बात मैं इसीलिए कह रहा हूं ताकि हमें पता चले कि वाणी का अवतरण और जागनी की लीला पांचवें दिन में किन विकट परिस्थितियों में हुई है। तो अब श्री जी साहेब को बुलाने के लिए सबसे पहले तो बूंदी में एक हवेली को खाली कराया गया, जिसमें बाईजीराज जी सहित अन्य महिला सुंदर साथ को रखा गया, और मुकुंद दास जी भाव सिंह से विदा लेकर हथीनी लेकर और स्वयं घोड़े पर सवार होकर के गए। और रास्ते में जितने भी सुंदर साथ के आने का खर्चा था, यात्रा का खर्चा था, वो सारा खर्चा भाव सिंह ने अपने तरफ से दिया। मुकुंद दास जी मंदसौर में आकर के श्री जी से मिलते और यात्रा करते हुए मंदसौर से निकले हैं, उज्जैन में भी साथ में हैं। क्योंकि जिस समय उज्जैन पहुंचते हैं वर्षा ऋतु शुरू हो, हो गई होती है और वर्षा में यात्रा तो इतनी की, की नहीं जा सकती, इसीलिए पूरे बाईस दिन उज्जैन में रहते हैं। और उज्जैन के बाद यात्रा करते हुए नौला इत्यादि स्थानों से होते हुए औरंगाबाद पहुंचते हैं। जैसे औरंगाबाद पहुंचे, कहते हैं भाव सिंह आए के लगा दो कदम, देख दीदार इन समय कृत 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 जानी आतम। कृत कृत मतलब धन्य धन्य हो जाना। राजा भाव सिंह आए, श्री जी के चरणों में प्रणाम किया और दीदार से, दर्शन से ही, क्योंकि ये भूमिका बनाई है मुकुंद दास जी ने, श्री जी के स्वरूप की पहचान कराई। पहले तो जिस विद्वत्ता का उन्होंने परिचय दिया है, उस विद्वत्ता से भी यह आभास हो जाता है कि यदि शिष्य ऐसे हैं, सुंदर साथ ऐसे हैं, तो सदगुरु कैसे होंगे, ये भी तो होता है। दूसरा, मुकुंद दास जी की स्वयं की रहनी कुछ इस तरह की थी कि जिन पंडितों ने दुर्व्यवहार किया उनको भी बचाने के लिए, उनके भरण पोषण के लिए भी उन्होंने प्रार्थना की और ज्ञान दृष्टि से भी भाव सिंह को श्री जी के स्वरूप की पहचान कराई थी। इसीलिए राजा भाव सिंह ने श्री जी का दर्शन करके अपने आप को धन्य समझा और कहते हैं, लगा सेवा करने उत्सव रसोई जब, दई जागा हवेली अपनी, भई सेवा इनकी तब। मुकुंद दास जी ने श्री जी तथा सुंदर साथ को ठहरने के लिए एक जगह दे दी, एक हवेली दी और स्वयं सेवा करने लगे। सामान्य रूप में क्या होता है, देखिए, सेवा वैसे तो कहने की आवश्यकता नहीं पड़ती है कि सेवा ऐसे की जाती है वैसे की जाती है। हाँ, कई बार क्या होता है कि हम भी प्रचार प्रसार के सिलसिले में यात्रा के लिए निकलते हैं, तो कुछ जगहों पर हमें यदि जाना पड़े तो वहाँ व्यवस्था करने के लिए सुंदर साथ क्या करते हैं, धन की सेवा करने के लिए तो तैयार होते हैं, किसी न किसी व्यक्ति को बोल देंगे, अपने नौकर चाकर को बोल देंगे कि इन इन वस्तुओं की आवश्यकता है वो पूरी कर देना, ये करवा देना, वो करवा देना। दूसरों से करवाने वाले भी होते हैं। कुछ सुंदर साथ ऐसे हैं जो चाहें तो दूसरों से करवा सकते हैं, पर जब भी सेवा की बात आती है, सुंदर साथ की सेवा की बात आती है, वो स्वयं ही लग करके सेवा करते हैं। यहाँ भाव सिंह के पास कोई कमी नहीं है। हम तो अभी तक चर्चा क्योंकि कई बार सुन चुके हैं, कई बार पढ़ चुके हैं, तो हम कह देते हैं कि उसके अंदर ईश्वरीय सृष्टि की वासना थी, उसकी रहनी को देखकर, उसके चाल को देख करके। ईश्वरीय सृष्टि की वासना होने के बावजूद भी यदि उसकी रहनी देखें, उसका प्रेम भाव देखें, नाम के अनुरूप, क्योंकि भाव सिंह नाम है, नाम के अनुरूप उनमें भाव भरा हुआ है, नौकर चाकरों की कमी नहीं है। सोचिए कि जो औरंगजेब से युद्ध करने के लिए तैयार हो श्री जी के कहने पर, हाँ किन्हीं कारणवश नहीं हो पाया जिसको हम आगे सुनेंगे, पर नौकरों की तो कोई कमी नहीं होगी, वो चाहते तो करवा सकते, पर वो स्वयं ही सेवा करने लगे। और साथ ही साथ जब सुंदर साथ कीर्तन का गायन करते हैं, नरसैया के कीर्तन का सुंदर साथ गायन कर रहे थे, तो उसी में मगन होकर के कहते हैं, आप लगा नाचने ज्यों करे मोमिन। ब्रह्म सृष्टियों की तरह, सुंदर साथ की तरह बेसुध होकर के नाचने लगे। देखिए, <clears throat> वैसे तो कई बार स्वामी जी मंच पर से नृत्य का विरोध भी करते हैं, उनका विरोध करना जायज है अपने जगह पर, लेकिन यहाँ जो प्रसंग चला है, नाचने की बात की जा रही है और उस बात की प्रशंसा की जा रही है कि सुंदर साथ भी नाचते थे।
अब प्रश्न ये हो सकता है कि या तो बीतक गलत कह रहा है, या फिर स्वामी जी जो नृत्य की खंडनी करते हैं, या तो स्वामी जी गलत कर रहे हैं। और वास्तविकता ये है <clears throat> कि संगीत में तीन चीजें आती हैं, गायन, वादन और नृत्य। गाना भी संगीत है, बजाना भी संगीत है और नाचना भी संगीत है, क्योंकि बिना किसी गायन या वादन के तो नृत्य होता नहीं है, कुछ ना कुछ गायन होते रहना चाहिए। ये तीनों का जो समूह है या समष्टिगत जो रूप है वह संगीत है। और जहां तक शुद्ध संगीत का सवाल है, संगीत हमारी चेतना को परमात्मा से जोड़ने का एक बहुत ही उत्तम साधन है। लेकिन आज वर्तमान में जब से टेलीविज़न का, इंटरनेट का, मोबाइल का समय आया है, तब से संगीत का रूप भी विकृत हो गया है। और संगीत की ही बात करें तो नृत्य का रूप भी विकृत हुआ है। कैसे? संगीत भक्ति प्रधान होना चाहिए। आप नारद जी के हाथ में देखेंगे वाद्य यंत्र दिखाई पड़ता है, सरस्वती माता के हाथ में देखेंगे वहां पर भी वाद्य यंत्र है। अनेक ऋषियों के हाथ में, आप नरसैया को देखिए वो भी गाते बजाते हैं, आप मीराबाई को देखिए वो भी गाती हैं नाचती हैं। तो गाने बजाने में कोई दोष नहीं है, पर आज का समाज भक्ति रस से विहीन होकर श्रृंगार रस की तरफ गया है। और श्रृंगार रस भी आज से 25-30 साल पुराने साहित्य को आप पढ़ लीजिए, उसके श्रृंगार रस को देख लीजिए और आज के श्रृंगार रस को देख लीजिए। आज तो बहुत सारे गीत ऐसे होते हैं फिल्मों में जिनको आप ओपनली बजा भी नहीं सकते, नृत्य की तो बात ही छोड़ दीजिए। तो इस प्रकार के नृत्य का विरोध किया जाता है। यदि भक्ति संगीत में डूब करके अनायास ही किसी के अंग थिरक रहे हैं तो उसमें कोई दोष नहीं है। परमधाम में भी तो नौरंगबाई का नृत्य होता ही है, लेकिन आज के नृत्य में कई बार मैं भी देखता हूं मंदिरों में भी राज्य के नाम पर जो भजन बनाए जाते हैं उन भजनों में भी नृत्य किया जाता है, पर वहां किसको रिझाया जाता है?
राज्य को ध्यान में रख करके बहुत कम लोग होंगे जो नाचते होंगे। सबका ध्यान तो केवल ढोलक पर और वहां उपस्थित दर्शकों पर ही होता है। और दूसरी बात देखिए, इसीलिए भी विरोध किया जाता है क्योंकि हमारा जो दर्शन है, सिद्धांत है, निजानंद दर्शन जिसको हम कहते हैं, ये तो आत्मिक आनंद की बात है। और यदि केवल ढोलक के थापों पर ही नृत्य होता है, वो आत्मा का आनंद नहीं है उसमें। हाँ, अध्यात्म में जितनी गहराई होगी, जितनी गहनता होगी, आत्मा का आनंद उसमें इतना ही छिपा होगा। इसीलिए जो फिल्मी गानों के आधार पर बने हुए भजन हैं, ऐसे भजनों पर भद्दे तरीके से जो नृत्य किया जाता है उसका विरोध किया जाता है। यदि कोई व्यक्ति प्रेम भाव में डूब करके परमधाम के परमधाम की नौरंग बाई का भाव लेकर के यदि नाच रहा है, एकांत में राज्य को रिझा रहा है, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई दोष है। पर जितने भी सुंदर साथ नाचने वाले हैं, मैं सबसे ये आग्रह करते हुए पूछना चाहता हूँ कि आप स्वयं सोचिए कि क्या नौरंगबाई परमधाम में नृत्य करती होंगी तो जैसा नृत्य आज के समाज में मंदिरों में होता है वैसा नृत्य होता होगा? वैसा तो नहीं होता है। परमधाम में तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा नृत्य होता होगा। हम जिन शास्त्रीय नृत्य की बात करते हैं, इस संसार में भी जैसे कथक है, भरतनाट्यम है, ऐसे बहुत सारे बहुत सारी नृत्य की पद्धति है। और इस संसार में जो सबसे सुंदर कोई नाच सकता है या नाच सकती है, उससे अनंत गुना सौंदर्य, उससे अनंत गुना आनंद परमधाम के नृत्य में होगा। तो इसीलिए ये ना सोचे कोई भी सुंदर साथ कि केवल नाचने का विरोध किया जा रहा है, हर चीज़ का विरोध किया जाता है, हमें खुश नहीं रहने दिया जाता है। आप खुश रहिए, पर यह भी तो सोचिए, साथ में ये भी ध्यान रखिए कि कोई नया व्यक्ति आपके मंदिर में आता है, हमारे मंदिरों में आता है और हमें इस तरह से हुड़दंग मचाते हुए नाचते हुए देखता है, तो वो क्या सोचेगा कि इससे अच्छा तो हम अपने यहाँ ही ठीक थे, हमारे यहाँ कम से कम फिर भी शालीनता है, सौम्यता है, शांति है, अध्यात्म की कुछ बात हो रही है, यहाँ तो फूहड़ नृत्य हो रहे हैं। हमें इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए, जो कार्य करते हैं उसके सकारात्मक और नकारात्मक दोनों पक्षों का हमें ध्यान होना चाहिए। अब यहाँ जो सुंदर साथ नाच रहे हैं वे आज की तरह ढोलक की थाप पे नहीं नाच रहे हैं, वो आनंद में डूब करके मस्ती भरे नृत्य में नाच रहे हैं। उस समय तो शास्त्रीय रागों में गायन होता था, तालबद्ध रूप से सुंदर साथ नाचते थे, आज की तरह नहीं होता था।
तो उन्होंने कहते हैं, आप लगा नाचने ज्यो करे मोमिन, भगत भाव जोर रहे सेवे परमेश्वर। भाव सिंह के हृदय में भक्ति भाव अत्यंत प्रबल होता है और श्री जी को साक्षात परमात्मा मानकर अथवा परमात्मा पहचान करके सेवा करने लगते हैं। शक कछु न आवही भगत भाव ऊपर, उनके लिए भक्ति भाव ही ऊपर अर्थात सर्वोपरि था और उनके मन में श्री जी के प्रति किसी भी प्रकार का संशय नहीं था। और उन्होंने, क्योंकि पहले तो रहने के लिए हवेली दी थी, अब जैसे जैसे पहचान दृढ़ होती गई, उन्होंने अपने महल में श्री जी साहेब को पधराया और अपने ही महल में पधरा करके श्री जी की सेवा की। वहाँ जब सुंदर साथ रास लीला के कीर्तन गाया करते थे तो उन वा-, वाणी को सुनकर, उन प्रकरणों को सुनकर वे अत्यंत आनंदित हुआ करते थे। इस तरह से दिन व्यतीत हुए जा रहे थे। राजा भाव सिंह अपने आनंद में डूबे हुए थे। एक दिन श्री जी ने भाव सिंह को कुरान पक्ष की थोड़ी बात बता दी। कहते हैं कि इसमें तो हमारी साक्षी लिखी हुई है। राजा भाव सिंह ने कहा कि श्री जी साहब, आपकी बात मैं तो मानता हूं, मुझे तो आप पर विश्वास है, पर मेरे चार दरबारी हैं। यदि मेरे चार दरबारी जो कि मुस्लिम हैं, यदि ये चार दरबारी भी आपकी बात मान जाएं अथवा ये माने कि आप ही कुरान पर आधारित आखिरुल इमाम मोहम्मद महदी हैं, तो मैं औरंगजेब के विरुद्ध युद्ध करने के लिए, तलवार उठाने के लिए या मोर्चा खड़ा करने के लिए तैयार हूँ। तब मैं औरंगजेब सो बांध के कमर लड़ो वास्ते दीन के सिर सौंप्या इन बात पर। कहते हैं कि मेरा सिर आपके चरणों में समर्पित हो जाएगा और मैं धर्म के लिए औरंगजेब से लड़ने के लिए भी तैयार हो जाऊंगा। श्री जी ने कहा ठीक है, आपके जो भी मुस्लिम दरबारी है वो हमें सौंप दो, उनको हम समझाएंगे और जब वो ईमान ले आए, जब वो विश्वास ले आए, तब आप कहना। कहते हैं वे कहें तुमको तहकीक तुम्हारा इस्लाम, कुरान तरफ तुम्हारे, तुम कमर बांधो दीन के काम। और कहते हैं कि जो दरबारी हैं वे ही अपने मुख से कहेंगे कि इस्लाम जो है वो आपका है, आप ही धर्म के सच्चे अनुयायी हैं और <clears throat> जो कुरान का अवतरण हुआ है वो भी आप ही के लिए हुआ है, और उसके बाद आप धर्म की रक्षा के लिए कमर बांध के तैयार होना, फिर पीछे मत हटना। तो भाव सिंह ने इस बात को मन में रख करके ये निश्चय किया और अपने जितने भी दरबारी थे, जो चार मुस्लिम दरबारी थे, उन्हें श्री जी से मुलाकात करने का निश्चय किया। वही समय था कि एक सुंदर साथ हैं जिनका नाम है भवानी भट्ट। वे पहले ही उदयपुर में श्री जी से मिल चुके थे और किसी कारण से दक्षिण गए हुए थे और दक्षिण भारत से जब आए तो उनके पास कोई ग्रंथ था बुद्ध गीता और बुद्ध स्तोत्र के नाम से। कहते हैं इनमें बुद्ध गीता बुद्ध स्तोत्र ए ल्याया दक्षिण से, दक्षिण भारत से बुद्ध गीता बुद्ध स्तोत्र नामक छोटी सी पुस्तिका है एक, मुझे लगता है सुंदर साथ में कई सुंदर साथ ने पढ़ा भी होगा। उस ग्रंथ में विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक स्वरूप के विषय में कुछ कुछ श्लोकों में वर्णन किया है। जैसे उसमें एक श्लोक आता है, अक्षरातीतः एषो वै पुरुषो बुद्ध उच्यते तेजोमयश्चादि रूपः तस्यावतार उच्यते। कि जो अक्षरातीत हैं वास्तव में वही विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक अवतार है। वैसे तो अवतार परमात्मा का नहीं होता, पर दुनिया अवतार के रूप से ही जानती है। तो इसमें उस छोटी सी लघु पुस्तिका समझ लीजिए या लघु ग्रंथ समझ लीजिए, कुछ श्लोक हैं जिनमें विजय अभिनंद बुद्ध निष्कलंक स्वरूप के विषय में लिखा है। तो औरंगाबाद में वो ग्रंथ लेकर के आए और उन्होंने श्री जी के चरणों में प्रणाम किया। और प्रतिदिन जब श्री जी चर्चा करते थे तो सुंदर साथ के सामने वो बुद्ध गीता और बुद्ध स्तोत्र को बाँच कर पाठ करके सुनाते थे। और अब इसी समय अव्वल खान आए श्री जी का दर्शन करने के लिए। ये अव्वल खान भाव सिंह के उन चार दरबारियों में से एक हैं, पर उदयपुर में ही श्री जी से मुलाकात कर चुके हैं। राज्य भूमिका बनाते हैं ना, संयोग बनाते हैं। हमें क्या लगता है, वैसे तो आजकल जो भौतिक विज्ञान के भी विद्यार्थी हैं या अध्यापक हैं, वो भी इतना तो मानने लग गए हैं कि कोई भी जो कार्य होता है वो अकारण नहीं होता है। हर कार्य के पीछे कोई ना कोई कारण होता है और हर कार्य का भविष्य में भी कोई ना कोई उसकी प्रतिक्रिया होती है। आध्यात्मिक क्षेत्र में भी यही बात है। जब हम कहते हैं कि राज्य पल पल हम सब पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए हुए हैं, हर ब्रह्म सृष्टि की जागने की भूमिका भी वो ही बनाते हैं। कई बार हमें लगता है कि हम, हमने इस तरह की खोज की, हम इसके वहाँ गए उसके वहाँ गए, पर यह सारी भूमिका राज्य ने पहले से ही अपने दिल में ली हुई है, मूल स्वरूप ने पहले ही अपने दिल में ली हुई है। एक प्रसंग जैसे चल ही रहा है उसी हिसाब से मैं बताना चाहता हूँ कि देवकरण जी का प्रसंग आता है। महाराजा छत्रसाल जी से किसी विषय में रुष्ट होकर के वो आए थे और जब श्री जी से मिले, श्री जी ने पूछा कि तुम यहाँ पर कैसे आए बताओ। देवकरण जी ने कह दिया कि मैं तो छत्रसाल जी से किसी विषय में नाराज होकर के यहाँ चला आया था। श्री जी ने क्या कहा था उस प्रसंग में कि ऐसा कुछ भी नहीं है, आपको माध्यम बना करके छत्रसाल जी तक पहुंचना था, इसीलिए ये घटना घटित करवाई गई। अव्वल खान चूंकि उनमें परमधाम की आत्मा है और यहाँ उसके माध्यम से राजा भाव सिंह को भी प्रबोधित कराना है, तो ये पहले ही मिल चुके हैं उदयपुर में। और उन्होंने श्रीजी साहेब को परवरदिगार के रूप में, अक्षरातीत धामधनी के रूप में पहचान कर ली है। अब अव्वल खान ने जहान मोहम्मद और मिहिन खां, इन दो लोगों को भी श्रीजी साहेब के विषय में बता रखा था, तो उन्होंने भी श्रीजी के स्वरूप की थोड़ी-थोड़ी पहचान कर ली थी। उनमें से कहते हैं मिहिन को ईमान आइया ए ताबे हुआ तब दज्जाल सो लड़ने लगा चाही लेने स्वभाव। अव्वल खान के बाद मिहिन खान को भी श्री जी के स्वरूप पर ईमान आ गया है और अब उन्हें इमाम मेहदी और कयामत के विषय में भी विश्वास हो गया है, क्योंकि जाहिरी मुसलमान तो क्या करते हैं, अभी हम दिल्ली के प्रसंग में भी सुनते आ रहे हैं कि कयामत के जितने भी निशान हैं उनको वो जाहिरी तौर पर देखते हैं कि किसी दिन सच में पश्चिम में सूर्योदय हो जाएगा, किसी दिन सच में मुर्दे कब्र से उठेंगे। वो बीच बीच में जाकर के जांचते रहते हैं कि कब्रिस्तान से सच में उठ तो नहीं गए। नमाज पढ़ते समय दोनों तरफ देखते हैं कि दज्जाल तो आ नहीं रहा है। तो ये जाहिरी तौर पर, पर इन्हें क्योंकि तारतम्य ज्ञान से पहचान हुई है तो उन्हें पता है कि इनका वास्तविक अर्थ क्या होता है, इनका जो मायना है वो क्या है। तो स्वयं ही जागनी की शोभा के लिए श्री जी के स्वरूप पर वो ईमान लेकर के आए और उन्होंने अपने आप को श्री जी के चरणों में समर्पित कर दिया। और कहते हैं कहार बानों में पठान चली चर्चा तिन में, सनंधे सुनी जहान मोहम्मदे क्यों ए पहचान होए इनसे। कहारबान पठान, पठानों की कोई बिरादरी है, तो उनसे श्री जी की कुरान के ऊपर चर्चा हुई और जहान मोहम्मद ने भी सनंद की चर्चा सुनी। कहते हैं सनंद ही सुनी जहान मोहम्मद। सनंद सुनने के बाद उनको कुछ कुछ तो पहचान हुई, पर वो चाहते थे कि मुझे श्री जी के स्वरूप की पूरी पहचान हो। अब उनके अंदर परमधाम की ब्रह्म सृष्टि तो है ही, और दूसरी विशेषता क्या थी उनकी कि उनको कुरान की पूरी टीका याद थी और जितने भी पढ़े लिखे वहाँ के लोग थे, जितने भी, उन सबको कुरान की तालीम वो दिया करते थे। और पढ़े लिखे लोगों में जहान मोहम्मद आरबी खान के नाम से प्रसिद्ध थे।
ये कहते हैं देता तालीम सबन को जेते रहे पठान। वहाँ रहने वाले जितने भी पठान थे उन सबको कुरान की तालीम दिया करते थे। और अब वहाँ के जो जाहिरी मुसलमान हैं जो तालीम लेते थे जहान मोहम्मद से, उनमें से कुछ कुछ लोगों ने ये बात सुनी कि जहान मोहम्मद कोई हिंदू वैरागी की चर्चा सुनने जाते हैं। अब रात का समय था, भवानी भट्ट रात के लगभग लगभग डेढ़ प्रहर तक, लगभग दस बजे के समय तक बुद्ध गीता और बुद्ध स्तोत्र का पाठ किया करते थे और उसकी कथा कहा करते थे। और उसके बाद श्री जी चर्चा के लिए तैयार होते थे। चर्चा के बाद में श्रृंगार किया जाता था, उसके बाद फिर से चर्चा होती थी। पहले बुद्ध गीता बुद्ध स्तोत्र पर चर्चा हुई और उसके बाद जब चर्चा होती है तो लालदास जी क्या करते हैं, एक तरफ कुरान लेकर के बैठते हैं, दूसरी तरफ भवानी भट्ट भागवत लेकर के बैठते हैं। तो प्रसंग के अनुसार कभी यदि मुस्लिम श्रोता अधिक आए हैं तो कुरान पक्ष की चर्चा होती है और ऐसे ही प्रसंग को देख करके भागवत की चर्चा होती है। कहते हैं श्रीराज करत है मायने सुनने वाला साथ, कोई सवाल करत हैं कोई बानी लेवे हाथ। श्री जी चर्चा करते हैं, सुनने वाले सुंदर साथ हैं और बीच बीच में किसी को जिज्ञासावश कोई प्रश्न होता है तो भी श्री जी उसका जवाब लेते हैं और कई सुंदर साथ अपने हाथ में तारतम वाणी लिए बैठे रहते हैं। अब ऐसे समय में अव्वल खान जहान मोहम्मद को लेके आते हैं। दो महीने तक उन्होंने चर्चा सुनी। चर्चा सुन करके उन्हें चोट भी लगी। श्री जी की चर्चा से वो बेहद प्रभावित भी हुए, लेकिन उनका ईमान थोड़ा सा अभी कच्चा था। अव्वल खान और मिहिन खान की तरह अभी उस अवस्था तक नहीं पहुंचे थे। तो वहीं पर एक ऐसी घटना हुई कि लालदास जी और उत्तम दास जी के साथ में जहान मोहम्मद की बात हो रही थी और बातचीत के क्रम में उन्होंने राज्य के श्रृंगार का वर्णन कर दिया, राज्य की शोभा का श्रृंगार का वर्णन कर दिया। अब जहान मोहम्मद जिनको पूरी कुरान कंठस्थ है, जिन्होंने सभी पठानों को कुरान की तालीम दे रखी है, कुरान में एक प्रसंग आता है कि खुदा की सूरत का बयान कोई कर ही नहीं सकता है। वाणी में भी इसी तरह की बात कही गई है कि खुदा की गवाही खुदा खुद देवे, करे बयान हुक्म सिर लेवे। तो कोई और उनकी सूरत का वर्णन भला कैसे कर सकता है। अब जहान मोहम्मद को लगा कि ये तो काफिर है, क्योंकि अभी आधा पक्का था। उनको लगा कि ये खुदा की सूरत का बयान करने की कोशिश कर रहे हैं, वर्णन करने की कोशिश कर रहे हैं, ये काफिर है, ये मोमिन नहीं है। तो वहां से लड़ झगड़ करके चले गए अपने घर में।
और ये सोचते रहे कि मैं दो महीने हो गए, यदि इनकी बात में सच्चाई होती तो मेरी तो जागनी हो जानी थी, मुझे कुछ न कुछ अनुभव होना था, इसीलिए अब मैं इनके यहाँ पानी भी नहीं पीने जाऊंगा। कहते हैं जात रहा घर को कबहू ना लेऊं जल, कहते हैं कि इनके यहाँ का मैं पानी भी नहीं पीऊंगा। अब उत्तम दास जी आए, क्योंकि लालदास जी और उत्तम दास जी थे। उत्तम दास जी ने आकर के श्री जी से अर्जी की कि श्री जी साहब, हमारे कारण से जहान मोहम्मद नाराज होकर के चले गए हैं, यदि आप कहें तो हम जा कर के बुलाएं। श्री जी कहते हैं कि नहीं, बुलाने जाने की आवश्यकता नहीं है, उनमें परमधाम की ब्रह्म सृष्टि है और दूसरा उसने मेरी चर्चा दो महीने तक सुनी है, तो तुम्हें चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं, ये एक दिन भी मेरे बगैर नहीं रह पाएगा और कल सुबह तक आ जाएगा, आप चिंता मत करो। और ऐसा ही हुआ। कहते हैं सो दुचती होए गई रही ना सके घर में। दुचती मतलब दो दिल, दो दिल होने का मतलब क्या कि जाऊं या ना जाऊं। तो इस तरह से चिंतन करते करते माया हार गई और ब्रह्म सृष्टि जीत गई। होता क्या है, प्रकाश की वाणी में एक प्रकरण है मन और जीव के विषय में, जिसमें बताया है, जिसमें सनकादिक पूछने जाते हैं नारद जी को कि आप मन और जीव का अंतर बताइए। तो उसमें यह बात बताई गई है कि जो संशय पैदा करने का काम होता है वो मन का होता है, जीव हमेशा दृढ़ होता है। जैसे कई बार हम क्या कहते हैं, अंतरात्मा की पुकार बोलते हैं ना। अंतरात्मा की पुकार क्या है? जब हम किसी विषय को सुन करके परख करके दृढ़ हो जाएं और जिस विषय में किसी भी तरह से ये ऊंच नीच का कोई विचार ना हो कि यही सच है, ऐसी दृढ़ भावना जब आ जाए तो ये जीव का काम है, जिसको हम बोलचाल की भाषा में अंतरात्मा की आवाज कहते हैं। और जहां भी संशय है, समझ लीजिए कि वह संशय कराने का काम मन का है। तो यहां मन हार गया, क्योंकि मन ही दज्जाल है। तो ये मन हारा और कहते हैं प्रातः को उठ दौड़ेगा, करने लगे दिल से। अब ये तो श्री जी ने कहा कि सुबह सुबह उठ करके ही दौड़ेगा, और वो बात सच हुई। कहते हैं दिन दूसरे आइया श्री जी साहेब जी के पास। अब अगले दिन जैसा कि श्री जी ने कहा था, वो श्री जी के पास आए और आके कहते हैं कि श्री जी साहेब, आप मुझे क्यों नहीं समझाते? मुझे भी आपके चरणों की उम्मीद है, मैं भी आपके चरणों को पाना चाहता हूँ, लौकिक रूप से नहीं, आत्मिक दृष्टि से।
तो श्री जी ने कहा कि ठीक है, अब तक तुमने परिश्रम की दो महीने तक, अब केवल एक सप्ताह या आठ दिन कहा है श्री जी ने कि आठ दिन का समय दिन में केवल एक प्रहर के लिए, एक प्रहर में तीन घंटे होते हैं, तो कहते हैं आठ दिन के लिए दिन में तीन घंटे तुम मुझे दे दो और निष्ठाबद्ध रूप से मेरे पास बैठ करके चर्चा सुनो, उसके बाद फिर जो होगा तुम बता देना। तो अब अगले दिन से वो प्रतिदिन चर्चा सुनने आने लग गए। चर्चा सुनते सुनते उन्होंने श्री जी को एक प्रश्न पूछा कि श्री जी साहब, मुर्दे क्यों कर उठेंगे बखत रोज कयामत? आप ये बताइए कि कयामत के समय में मुर्दे कैसे उठेंगे? तो श्री जी ने कुरान के अंदर से वो प्रसंग निकाल करके बताया मुर्दे के उठने का जो वर्णन है। और कुरान में तो संक्षेप में ही है, संकेत में ही है, श्री जी ने पूरा वर्णन किया। आप बीतक खोल करके देखेंगे इस प्रकरण को तो उन्होंने क्या बताया श्री जी ने, मैं संक्षेप में बता रहा हूं जो बात श्री जी ने कही। परम धाम के इश्क रब्द से लेकर कि इश्क रब्द कैसे हुआ, क्यों हुआ, कारण सहित इश्क रब्द हुआ। ब्रह्मात्माओं ने राज्य राज्य से खेल देखने की इच्छा व्यक्त की, क्यों? इश्क की पहचान के लिए। और उसी इश्क की पहचान के लिए तीन तकरार बनाए गए। पहला ब्रज, दूसरा रास और तीसरा ये जागनी का ब्रह्मांड। हमें जागृत करने के लिए ही, क्योंकि कुछ आत्माएं मुस्लिम तनों में भी आने वाली हैं या आने वाली थी, तो उनको जगाने के लिए मोहम्मद साहब के रूप में ज्ञान लेकर के आने वाले भी वही हैं। उनके जाने के बाद ग्यारहवीं सदी में वो स्वयं आए और आकर के अब वह ज्ञान दिया कि हम ही थे ब्रजरास में और हम ही आए फिर। ये ज्ञान दे करके जब हम यहाँ जागृत हो जाएंगे, इस ज्ञान को प्राप्त करके जब हम यहाँ जागृत हो जाएंगे और दूसरी ब्रह्म सृष्टियों को भी सबको जगाएंगे, तो परात्मा हमारी वहाँ जागृत होगी एक साथ। लेकिन उससे पहले यहाँ जब हमें ये सुध आ जाए कि हम तो ये शरीर नहीं है, हमने जो पहचान की है अपनी, वो हमारी पहचान नहीं है, और हमारा जो घर है वो ये ये लोक नहीं है, ना चौदह लोक का ब्रह्मांड है। हमारा जो घर है वह इस क्षर जगत से परे अक्षर और उससे भी परे अक्षरातीत जो परमधाम है वह हमारा घर है।
इस तरह से जब ये पूरी पहचान हो जाएगी तो उस जागृति की अवस्था को कहते हैं कब्र से मुर्दा उठना। क्योंकि ये जो तन है ये कब्र के समान है, इसमें जो जीव है वो मुर्दे के समान है। जैसे मुर्दे को कुछ पता नहीं होता, जीव अज्ञानता की मृत्यु में है, मरे हुए को जैसे कुछ पता नहीं होता वैसे ही। तो ज्ञान प्राप्त करके जाग जाना, कहते हैं यूं उठेंगे मुर्दे कब्रों से कयामत। कयामत के समय में इस तरह से मुर्दे उठेंगे। जैसे ही ये दरवाजा खुल गया, दरवाजा मतलब ज्ञान रूपी जो दरवाजा खुला, तो अब उनके अंदर, जहान मोहम्मद के अंदर बहुत अधिक जोश दिखा उनके मुखारबिंद पर। कहते हैं तब दज्जाल कांपिया करने लगा शोर। अब जहान मोहम्मद के अंदर कहीं ना कहीं वो संशय रूपी दज्जाल था। दज्जाल कोई व्यक्ति नहीं है, वो किसी के अंदर भी हो सकता है। हमारे में भी यदि किसी प्रकार से ब्रह्मवाणी के ऊपर, प्राणनाथ जी के स्वरूप के ऊपर, स्वयं के ब्रह्म सृष्टि होने पर यदि संशय है तो कहीं ना कहीं ये दज्जाल का ही रूप है। अब जहान मोहम्मद के अंदर का जो संशय रूपी दज्जाल था वो समाप्त हो गया। इस तरह ल्याया दिन तीसरे जहान मोहम्मद ईमान। अब जहान मोहम्मद भी तीसरे दिन पूर्ण ईमान लेकर के आ गए। हकीकत और मारिफत की उन्हें पूर्ण पहचान हो गई। इस तरह से अव्वल खान, जहान मोहम्मद और मिहिन खान, चार दरबारियों की बात हुई थी, उसमें से तीन दरबारियों को श्री जी के स्वरूप की पूर्ण पहचान हो गई। अब चर्चा सुनने के लिए तो और मुसलमान भी आते थे, और जब श्री जी की चर्चा सुनते हैं जहान मोहम्मद को बहुत अधिक जोश आता है और जोश में वो अपना सिर हिलाने लगते हैं। विरह इतना होता है कि वो बात बात पर उनको इतना जोश आता है कि कई बार वो रोने लगते हैं। तो श्री जी उनको साथ सांत्वना देने के लिए सिर पर हाथ धरते हैं, हाथ रखते हैं और उनको सांत्वना देते हैं। और फिर जैसे ही परमधाम की वो बात सुनते हैं वो सावधान हो जाते हैं। इस तरह रात को चर्चा होती है। कहते हैं यो चर्चा रात को हो वहीं जब रहे पिछली घड़ी चार। कितनी देर तक चर्चा होती है? सुबह के, रात्रि की बात नहीं हो रही है, रात के दस बजे से तो चर्चा शुरू होती है। दस बजे तक भवानी भट्ट बुद्ध गीता बुद्ध स्तोत्र की चर्चा करते हैं, उसके बाद श्री जी इस तरह से चर्चा करना शुरू करते हैं। और रात्रि के जितने चार प्रहर हैं उनमें से साढ़े लगभग चार घड़ी बाकी होती है, तो सुबह के साढ़े चार बजे का समय होता है।
हम तो दिन घंटे, दिन में एक डेढ़ घंटे चर्चा सुन करके अपने आप को धन्य समझते हैं, और श्री जी ने वहाँ सुंदर साथ को पूरी रात सुनाने वाले में तो सामर्थ्य है ही, सुनने वाले के भी तो सामर्थ्य है। यहाँ पहली बात तो यह कि हम एक व्यक्ति लगातार इतनी चर्चा नहीं कर सकते, एक दिन ज़बरदस्ती कर भी ली, अगले दो हफ्ते तक हम बोलने लायक नहीं रहेंगे। और साथ में यदि तीन चार लोग मिलकर के भी सुनाने के लिए बैठ जाएं तो कोई हम में हिम्मत है जो साढ़े चार बजे तक बैठे सुबह लगातार। और एक दिन की बात नहीं, ये दिनचर्या तो पन्ना जी में भी दस दस वर्षों तक ये चली है। इस तरह से अब चर्चा हुई, चर्चा होती है प्रातः के साढ़े चार बजे तक, और उसके बाद सब सुंदर साथ अपने अपने चर्चा, चर्चा स्थल से विदा लेकर के अपने अपने निवास पर जाते हैं और आपस में बैठ करके चर्चा करने लगते हैं। अभी भी सो नहीं रहे हैं। मैं हैरान होता हूँ कई बार ये सोच करके कि हम वैसे तो रात को जब हम पौड़ावनी करते हैं तब भी बोलते हैं अष्ट प्रहर दिन चौसठ घड़ियाँ, निस दिन पीऊ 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 कहिए। लेकिन अधिकतम हम क्या करते हैं पूरे दिन में वाणी चर्चा, वाणी मंथन और चितवनी, इन तीनों का हमारा टाइम मिला दिया जाए और जितने समय में हमने किसी सुंदर साथ से राज्य की बात की तो ज़्यादा से ज़्यादा चार घंटे, और वो भी सबकी नहीं। कई सुंदर साथ तो ऐसे हैं जो प्रतिदिन, यदि निरंतरता की बात करें तो हम में से कोई तो ऐसे हैं जो प्रतिदिन के एक घंटा भी नहीं करते। और यदि हमने एक घंटे का नियम बना लिया है, मान लीजिए कि हमने एक महीने तक प्रतिदिन एक घंटे चितवनी की, तो हम पता नहीं अपने आप को क्या समझने लग जाते हैं अंदर ही अंदर, भले ही बाहर ना कहें, पर हमें लगता है कि देखो एक महीना हो गया हम रोज चितवनी कर रहे हैं। यहाँ मैं सोचता हूँ कि उन सुंदर साथ की अवस्था ऐसे तो कैसी हो गई होगी कि साढ़े चार बजे तक रात को चर्चा सुनने के बाद भी अभी भी उनका मन नहीं भरा है, और जा कर के श्री जी को तो आराम दे रहे हैं क्योंकि उनको आराम की आवश्यकता भी है थोड़ी देर के लिए सही, क्योंकि इतना बोला है, बोलने में बहुत ऊर्जा लगती है। लेकिन सुंदर साथ भी यहाँ से जाने के बाद सो नहीं रहे हैं, राज्य की ही बात कर रहे हैं, तो वो किस आनंद में होंगे, किस अवस्था में पहुंचे होंगे कि उनको सोने की सुध नहीं है, उनको आराम की कोई आवश्यकता नहीं लग रही है। वास्तव में तो इन ब्रह्ममुनियों की अवस्था वो है जिसमें हम चौपाई में कह रहे हैं अष्ट प्रहर दिन चौसठ घड़ी, आठों प्रहर चौसठ घड़ी प्रति, प्रति पल उनका राज्यमय है। और हमारा, हम तो महीने भर में आठ प्रहर कर लें तब भी बड़ी बात है, एवरेज निकाल लें तो हफ्ते में भी नहीं, महीने में।
तो मैं ये सोच करके आश्चर्यचकित हो जाता हूँ कि ये कैसे संभव होता होगा। हाँ, ये संभव कैसे होता है? बौद्धिक दृष्टि से तो पता है हमें कि ये संभव ऐसे होता है कि जब हम राज्य को अपना मानेंगे या फिर जब हम राज्य को ही अपना मानेंगे। दो बातें हैं। एक तो यह है कि हमने राज्य को अपना माना है, अभी भी हम मुख से तो मानते ही हैं ना, भले ही दसवें नंबर पर रखें, पहले नंबर पर किसी के लिए पति, किसी के लिए पत्नी, किसी के लिए माता पिता, किसी के लिए बच्चे, किसी के लिए बहन, किसी के लिए मित्र, किसी के लिए कोई पार्टनर। तो राज्य कहीं ना कहीं लिस्ट में तो आते हैं, पर ऐसे नहीं। जब हम राज्य को ही अपना मानेंगे तो ये अवस्था आ सकती है, उससे पहले तो नहीं आएगी। उससे पहले हम कितना भी गा लें। मैं बहुत छोटा था, ये घटना है लगभग जब मैं बारह या तेरह वर्ष का था। किसी सुंदर साथ के घर में हम गए हुए थे, sarsawa आने से पहले की बात है। तो इतनी ज़्यादा जानकारी तो थी नहीं, बस मैंने देखा कि पौढ़ावनी हो रही है, सेवा पूजा तो हम करते थे थोड़ा बहुत। पौढ़ावनी के बाद में एक भजन की तरह गाते हैं, उसको क्या कहते हैं मुझे पता नहीं है, पर उसकी पंक्ति है, सुंदर साथ को याद होगी, बंदे आशिक होना फिर सोना क्या, बंदे आशिक होना फिर सोना क्या, जब नैनों में नींद आवत है तकिया और बिछोना क्या। पहली बात तो है कि एक ही चौपाई में विरोधाभास है। पहले तो सोने की, सोने के लिए मना कर रहे हैं कि जो आशिक है वो सोते नहीं है, और दूसरे चरण में कह रहे हैं कि जब आंखों में नींद आ रही तो तकिए की भी जरूरत नहीं पड़ती है। तो एक चौपाई में ही विरोधाभास है। और दूसरी बात कि अब थोड़ा बहुत अर्थ तो समझ में आता ही था, तो मैंने देखा कि ये पंद्रह मिनट पहले ये गायन किया कि बंदे आशिक होना फिर सोना क्या, और पंद्रह मिनट के बाद सब सो रहे, सारे सुंदर साथ सो रहे। और आज जब मैं इस प्रसंग को देखते हुए या अष्टप्रहर की लीला का वर्णन पढ़ते हुए या चर्चा करते हुए मैं सोचता हूँ, तो मुझे लगता है कि जब हम केवल राज्य को अपना मानेंगे, अभी तो हमारे मन में चिंता होती है पूरी दुनिया की, हम आंख बंद करके बैठ भी जाएंगे। मान लेते हैं कि सुबह हम चार बजे नहीं उठ पाते, मान लीजिए पाँच बजे भी उठ गए, छः बजे भी उठ गए, किसी दिन यदि ऐसा हो कि आपका मन कर रहा है, हर दिन तो नहीं होता पर कभी-कभी ऐसा होता है, सबके जीवन में होता है, इतना तो मैं गारंटी दे सकता हूँ। तो सबके जीवन में होता है कि आज ना चितवनी करने का मन कर रहा है, बैठ जाते हैं। पर क्या कभी ऐसा हुआ है कि चितवनी करते करते कोई काम याद आ गया हो जो थोड़ा ज़रूरी सा लगे, लेकिन फिर भी हमने उस ज़रूरी काम को इग्नोर किया और कहा हो कि राज्य से ज़रूरी कुछ नहीं? ऐसा कभी हो पाता है?
मुझे नहीं लगता। जिस दिन ये हमारी अवस्था आ जाएगी कि राज्य से जरूरी कुछ नहीं, उस दिन ये अष्ट प्रहर दिन चौसठ घड़ियां वाली स्थिति भी आ जाएगी उन ब्रह्म मुनियों के लिए, क्योंकि इनको मंदसौर से तपाया गया है, मंदसौर तक पहुंचाया गया, वहां तक पहुंचना भी एक तपस्या है। पर मंदसौर में आठ महीने जो तपाया गया तो वहां ये दिखाया गया कि माया जितना कर सकती थी ये बस इतना ही है, इससे ज़्यादा माया कुछ नहीं कर सकती। ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो जाएगा, अधिक से अधिक क्या ही करना पड़ सकता है, भिखारी बना देंगे, बना दी राज्य नहीं, अब और कुछ रहा ही नहीं। तो सुंदर साथ को अब किसी चीज़ की चिंता नहीं है। जिनको ईमान है पूर्ण रूप से उनको, क्योंकि बच्चे तो उनके भी थे, बहुत सारे सुंदर साथ सब परिवार निकले हैं ना, तो बच्चे उनके भी हैं, पर उन्हें चिंता नहीं कि हमारे बच्चों का क्या होगा। सोचिए कि तन तो मिहिर राज जी का है, जीव तो संसार का ही होगा, पर अभी भी तो बाईजीराज जी को साढ़े आठ सौ किलोमीटर दूर छोड़ा है, और दूसरा अभी तो छोड़ा है। दीप बंदर में जब लुटेरे अपहरण करके लेके गए थे चौबीस में, है ना, बाईस में तो श्री जी दीप बंदर पधारे थे, चौबीस के आसपास अपहरण किया गया था। लेकिन कितने साल के बाद में बाईजीराज जी वापस आई? चार साल के बाद। हमारे जैसे होते तो चार साल में सूख करके कांटे हो जाते या खत्म हो जाते। श्री जी ने चिंता नहीं की, श्री जी ने ये पूरा सौंप दिया कि राज्य का है, क्योंकि उन्होंने तो पहले ही तप तपा दिया था। राज्य जिस जीव से सेवा लेनी होती है उसको तैयार कर देते हैं, भूमिका बना देते हैं। हाँ, भूमिका बनने के बाद भी हम माया की तरफ कूद करके जाएं तो इसमें तो कुछ कर नहीं सकते, उसकी तो हांसी ही होनी है। मिहिर राज जी के जीवन में ऐसी कठिनाइयां आने वाली थी, उन कठिनाइयों के लिए पहले ही फूलबाई का त्याग करवा के दिखा दिया। जो फूलबाई जी का त्याग कर सकते हैं तो फिर तेज कुंवर जी का भी कर सकते हैं। वो उन्होंने चार साल तक के लिए केवल जाग नहीं सोची। तो इस तरह से परिस्थिति से गुजरते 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 मंदसौर से होते हुए यहाँ आए हैं। तो सुंदर साथ के मन में भी ऐसा ही है, पूरी रात भर चर्चा सुनने के बाद भी सुबह उठ करके, सुबह चर्चा से उठ करके आपस में भी राज्य की ही बात करते हैं। केंद्र बिंदु में राज्य हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं राज्य के लिए कर रहे हैं। तो वह अवस्था तब आएगी। बस एक ही वाक्य याद रखना है हम सबको, ऐसा नहीं कि मैं वहां पहुंच गया हूं, हम सबको एक ही वाक्य याद रखना है कि राज्य ही अपने हैं। उनसे जितना अपनापन होगा हम उतना ही सब कर पाएंगे उनके लिए। दुनिया में दुनिया में किसी को हम अपना मानते तो उसके लिए कितना एफर्ट करते हैं, वैसा ही है। और राज्य के लिए भी पहले तो एफर्ट करना पड़ेगा, उसी को तो करनी कहते हैं ना। और जब एफर्ट करते करते एक अवस्था ऐसी आएगी कि वही क्रिया एफर्टलेस होने लगे तो वो रहने की अवस्था है। लेकिन इसके लिए सबसे पहले हमें राज्य को अपना मानना होगा। अब यहाँ सुंदर साथ सुबह भी चर्चा कर रहे हैं और कहते हैं, तब श्रीराज आरोग्य के हिंडोले खाट पौड़त, पीछे साथी इन समय रास की रामते गावत। अब सुबह के समय में क्योंकि रात भर बोले हैं, सुंदर सा आप में से यदि कोई लगातार चर्चा करते हैं तो चर्चा करने वाले को पता चलता है। मैं राज्य की मेहर से 2008 से थोड़ा बहुत बोल पा रहा हूँ, तो मुझे पता है बोलने में कितनी एनर्जी लगती है। कई बार क्या होता है, सुंदर सा सोचते होंगे कि क्या क्या बात बोल रहा है वो, तो ये फैक्ट है, प्रैक्टिकल है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। कई बार मेरे मन में ऐसा आता है कि आज के बाद मैं शाम का खाना छोड़ दूंगा, ठीक है, मैं सोचता हूँ, लेकिन अभी जैसे चर्चा कर रहा हूँ मैं, चर्चा करते करते भी इतनी भूख लगती है कि ऐसा लगता है कि चक्कर आ जाएगा, बहुत एनर्जी लगती है। और अभी तो हमें माइक में बोलना पड़ रहा है। श्री जी तो इतने सारे लोगों के लिए बिना माइक के बोलते थे, पन्ना जी में पाँच हज़ार लोगों के लिए बिना माइक के उनको बोलना पड़ता था, दिन के छः छः आठ आठ घंटे, तो एनर्जी बहुत लगती है। तो प्रातः के समय में उठ करके कुछ अल्पाहार करते हैं और उसके बाद श्री जी एक झूले वाले पलंग पर लेटते हैं और कुछ सुंदर साथ आकर के रास की रामतों का गायन करते हैं। कहते हैं यों करते भोर हो वहीं लीला भई मास चार। इस तरह से अब औरंगाबाद में चार महीने व्यतीत हो गए। नित्याने उत्सव कीर्तन हुआ साथ अंग करार। इन चार महीनों में प्रतिदिन उत्सव रसोई होती है, वाणी चर्चा होती है, कीर्तन का गायन हुआ हुआ करता है और कहते हैं हुआ साथ अंग करार। सभी सुंदर साथ के हृदय में, अंग मतलब यहाँ अंतस्करण से, हृदय से, तो सब सुंदर साथ के हृदय में करार अर्थात शांति और आनंद का अनुभव होता है। अब औरंगजेब के तीन दरबारी तो, अरे राजा भाव सिंह के तीन दरबारी तो जागृत हो गए, चौथे दरबारी की बारी है। तो चौथा दरबारी, उसका नाम है पठान फतेह मोहम्मद या फतेह अल्लाह भी कहते हैं। अब उसकी जागनी कैसे होती है या होती है कि नहीं होती है, और राजा भाव सिंह किस तरह से औरंगजेब के विरुद्ध युद्ध करने के लिए तैयार होना तो चाहते हैं, पर कैसे उनका तन छूट जाता है। इस प्रसंग में सुंदर साथ में ये प्रश्न भी होता है कि राज्य का दर्शन करने से तन छूट जाता है, इसकी क्या वास्तविकता है, और भाव सिंह के देह त्याग के पश्चात किस तरह से सुंदर साथ को फिर से फतेह मोहम्मद के कारण वहां से भागना पड़ता है, और फिर कुछ सुंदर साथ के मन में उनकी मनस्थिति थोड़ी डामाडोल होती है, जिसको हम ईमान का हिलना भी कह सकते हैं, और उनको श्री जी किस तरह से प्रबोधित करते हैं, ये सारे प्रसंग की चर्चा सुनेंगे हम कल। अभी के लिए समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। यों करते भोर हो वही लीला भई मास चार, नित्याने उत्सव कीर्तन। सा, हुआ साथ अंग करार। हुआ साथ अंग क... बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सदगुरु महाराज। प्रणाम।